नमस्कार, आज मैं आप लोगों के सामने सुजान भगत का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। ओके, इसका जो क्वेश्चन है वो ये है कि सुजान भगत को सबसे ज़्यादा गुस्सा अपनी पत्नी बुलाकी पर क्यों आता है? ओके, तो सुजान भगत को सबसे ज़्यादा गुस्सा अपनी पत्नी बुलाकी पर इसलिए आता है क्योंकि बुलाकी अच्छी तरह से जानती थी कि सुजान भगत ने कितनी मेहनत करके ओके धन संपत्ति इकट्ठा किया है, गांव में अपनी इज्जत बनाई है, ओके पूरे परिवार में अपना नाम कमाया है। उसे अच्छी तरह से पता था कि सुजान भगत दिन रात परिश्रम करता था, वो बहुत मेहनत करता था, दिन रात खेतों में पसीना बहाता था, तब जाकर उसने पैसे कमाए थे। लेकिन आज जब सुजान भगत बूढ़ा हो गया है, ओके, तो बुलाकी उसे जरा सी भी समझने जरा भी समझने को तैयार नहीं है। वो तो अपने बच्चों का ही साथ देती है। ओके, जब भोला ने सुजान के हाथ से दैट अनाज की टोकरी छीन ली थी, ओके, जो वो भिक्षुक को देने के लिए जा रहा था सुजान भगत, तो भोला ने उसके हाथ से अनाज की टोकरी छीन ली और और बुलाकी ने जरा भी अपने बच्चे को, भोला को उसने समझाया नहीं कि तुम अपने पिता से ऐसी बातें क्यों करते हो। ओके, वो चाहती तो अपने बच्चे को समझा सकती थी, ओके, उसके बेटे के सामने दैट भोला ने सुजान भगत को डांट दिया। इतना ही नहीं, उसके हाथ से अनाज की टोकरी छीन ली, लेकिन बुलाकी ने एक शब्द भी नहीं कहा। ओके, एक शब्द भी नहीं कहा, उल्टे वो आकर के सुजान को ये समझाती है कि आदमी को चाहिए कि जैसा समय देखे वैसे ही वो काम करे, यानी अगर तुम अभी काम नहीं कर पा रहे हो, यानी सुजान अभी काम नहीं कर रहा है, तो वो अपने बच्चों के इशारों पर नाचना शुरू कर दे, जैसा वो कहते हैं वैसा ही वो करे। ओके, इन बातों को सुनकर के सुजान भगत को सबसे ज़्यादा गुस्सा अपनी पत्नी बुलाकी पर आता है, क्योंकि सारी बातें जानते हुए भी वो ये जानती थी कि सुजान कितना मेहनती है। और ये सारी बातें जानते हुए भी वो अपने बच्चों का साथ दे रही है। ओके, सुज बुलाकी को आज तक सुजान ने एक थप्पड़ भी नहीं मारा था, हमेशा उसके विचारों का साथ दिया था, लेकिन आज सुजान को बुलाकी की ज़रूरत है तो वो अंधी होकर के अपने बच्चों का ही साथ दे।